दोस्त, <clears throat> आज मैं कुछ हकीकत बातें आपको बताऊंगा कि जीवन में कितना संघर्ष होता है और आंदोलन जब हम सही के लिए भी करते हैं तो हमें कितना मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। आज हम सभी लोग पटना में बहुत सारे टीचर से और मदद के लिए हम लोग गए थे ताकि हम लोगों के साथ न्याय हो सके, आंदोलन को आगे बढ़ाया जा सके, एक शांति ढंग से मांग जो है हम लोग को पूरा किया जा सके, एससी, ओबीसी और एसटी सभी को न्याय मिल सके और जो सीसीए का समस्या है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल जो दिया जा रहा है, वो समझाने की, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, उससे भारी नुकसान हो रहे हैं। अभी जो चेन्नई का दिया है, बहुत ज़्यादा ट्विटर कंपेन हुआ, तो उसके बाद उन्होंने बताया कि मैंने नियम कानून ही से दिया है। बहुत सारा उन्होंने पेश किया है चार्ट, उस चार्ट को देख के आप समझ जाएंगे। अभी 2000 अगर मैं 25 की बात करूं, 2026 की बात करूं, वैकेंसी आने से पहले ही अगर नियम कानून बना दिया जाए बिना बताए बिना जाने, और जब 2026 में ग्रुप डी का एग्ज़ाम आए और फिर जब बच्चे एग्ज़ाम को दें तो क्या होगा? 2028 मिलेगा तो 2028 वाले आंदोलन करेंगे तो वो कहेंगे कि हम 2022 में तो कानून बना दिए थे। समझिए इस चीज़ को। उसी प्रकार जो हम लोग को कानून बना है उसका खामियाजा एक तो लेट चार साल पे लेती है, तो चार साल बाद लेने के बाद एग्ज़ाम में पाँच छः पाँच छः साल समझिए प्रोसेस हो जाता है, चार पाँच साल छः साल का। तो उसके बाद लोग जब जागते हैं, आंदोलन करते हैं, तो फिर कहते नहीं है तो पुराना का प्रोसेस है। रेलवे हमेशा चेंज करते रहती है। भाई आप चेंज क्यों कर रहे हो? ऐसा नियम बनाओ जो सबके हित में हो ना। बार बार लोग आंदोलन के लिए क्यों आ रहे हैं? ये कितनी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कभी सीसीए वाले एक समय आंदोलन किए, तो कभी ओबीसी वाला, कभी जनरल वाला। भाई ये आंदोलन को आप बांट रहे हो ना, आपके कानून बांट रहे हैं। सीसीए वाले आंदोलन करते हैं तो सीसीए के पक्ष में कानून बन गए, और जब ओबीसी वाले आंदोलन करेंगे तो ओबीसी के पक्ष में बन गया, एससी के पक्ष में बन गया, एसटी के पक्ष में बन गया। कहीं कहीं बेचारा सक्सेस नहीं हो गया तो लंबा साल तक वो आंदोलन करते रहे, उसका खामियाजा चार साल दस साल भुगतता रहे। कब आंदोलन सुधरेगा कोई पता नहीं। और एक बात बता दूं दोस्त, आज हम लोग <clears throat> गए थे मिलने के लिए, मैं गया था कुछ बच्चों के साथ भी, तो मनीष बाबू जो हैं संघर्ष एकेडमी पटना के, उन्होंने काफ़ी साथ दिया, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं। मिला, मैंने बातें किया और अच्छा लगा मुझे।
बहुत सारे टीचर्स के पास आज हम लोग लगभग बहुत सारे टीचर पास गए मिलने के लिए, लेकिन बहुत कम लोग साथ देने के लिए बोलते हैं। और मैंने हकीकत से पेश करवाया, यार टीचर हैं, गुरु हैं, तो कहीं ना कहीं आप अगर हैं तो इन बच्चों का ही योगदान है, बच्चों का फ़ी है सौ, दो सौ, पाँच सौ, कितना मेहनत से, मतलब आपको बच्चे ही आगे बढ़ाए हैं। बच्चे के साथ अन्याय हो रहा है तो गुरु को साथ आना चाहिए, जो समस्या है उस पर बातें करनी चाहिए। लोग मिलते भी नहीं हैं, मिलने के लिए आपको टाल मटोल कितना बहुत प्रोसेस होता है। आज हम लोग अगर नेता बना रहे हैं तो किसी भी नेता को बनाते हैं तो वो किसके लिए है? सरकार बना रहे हैं वो हम लोग के लिए भलाई के लिए है। भाई मिलने के लिए ना आपको बहुत कहा जाता है ना कि प्रोसेस है, उस प्रोसेस को पालन करना पड़ेगा, आपके चप्पल घिस जाएंगे, लास्ट में आप हार जाएंगे, लास्ट में यही एक्सेप्ट कर लेंगे जो हो रहा है सब ठीक हो रहा है, छोड़ दो, अन्याय होने दो। मैं एक बात बता दूं, ये अब नौकरियां सिर्फ सीसीए को मिलने वाली है, अब ये नौकरियां आने वाला समय में नहीं मिलेगा। दो नंबर तीन नंबर सीसीए जो ला रहा है, मतलब सीसीए जितना भी है सारा सीसीए सीसीए को देंगे, बीस परसेंट है बीस परसेंट देंगे, उसके हॉरिजॉन्टल देंगे, उसके बाद हम वर्टिकल भी देंगे, सीसीए को बीस परसेंट देंगे और फिर इधर ओबीसी एससी एसटी में से भी देंगे, हॉरिजॉन्टल देंगे, उसको पूर्ति कर देंगे। अभी पचास परसेंट हम ओबीसी में से लिए हैं, अगर सीसीए का संख्या बढ़ जाएगा तो हम साठ परसेंट भी ले सकते हैं, सत्तर परसेंट भी ले सकते हैं। आप नहीं समझ रहे। अरे भैया नियम से आप दिए हैं, हम मान रहे हैं, लेकिन नियम में तो आप गलत बना दिए, ऐसा नियम बना दिए जिसमें आप फंस गए हैं। ऐसा क्यों नियम बना रहे हैं और बार बार सुधारते हैं? उसका खुद है रेलवे का नियम कि हम सुधार भी सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम गलत करते हैं। आप पकड़िए ना बात को, पढ़े लिखे हैं, हम सुधार भी करते रहेंगे, मतलब क्या हम गलत कर रहे हैं ना, यही तो बात है उसमें। इस गलत को पकड़िए, खामियाजा हम लोग को भविष्य भुगतने वाला है विद्यार्थी, हमारा समस्या नहीं है, हम सबका समस्या नहीं है, ये आने वाली पूरी दुनिया का समस्या है। लोग यही मान लेंगे कि आज बच्चे कुछ लोगों ने बोला मैं सीसीए कर लूंगा, कर लो सीसीए यार, क्योंकि सीसीए वाले दो नंबर ला रहे हैं, उनको नौकरी दिया जा रहा है, दो नंबर लाओ नौकरी लो। तो कहीं ना कहीं लोग जो ओपन कैटेगरी से सीट मिल रहा है, जो उनको तो बहुत कम मिल रहा है ना, फिर सपना छोड़ देंगे वो। तो कहीं ना कहीं ये बहुत दूसरे तरफ हमारा इतिहास यहाँ से बदल रहा है। ये मोड़ ऐसा है जहाँ से एक नया इतिहास, अलग रूपरेखा यहाँ से बन रही है। अगर ये आंदोलन सक्सेस नहीं हुआ तो लोग यही सोचेंगे कि ये नौकरी रेलवे में सीसीए का अब होगा। ये सच बात है। अरे नियम से दिया है रिजल्ट, ठीक है, नियम नियम किसने कहता है नियम, हम जानते हैं नियम का पालन किए हैं आप, चार बार रिवाइज रिजल्ट भी जारी किए हैं, बार बार सुधार करते रहते हैं, अच्छी बात है ना, करते रहिए सुधार, नया नया ऐड करते रहिए, यही सब करते रहिए। भाई हम लोग बेवकूफ़, ठीक है, बनाते रहिए हम लोगों को, और कोई क्या कीजिएगा। हम लोग पढ़े लिखे हैं तो बेवकूफ़ बनाते रहिए, पढ़े लिखे को बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान होता है, बनाते रहिए। नियम कानून से दिए हैं, सब लोग मान लिया, खुश हो जाइए, नाचने लगिए, बहुत अच्छी बात है, नाचने का समय है। तो <clears throat> संघर्ष जब कीजिएगा तो समझ में आएगा कि क्या परेशानियां हैं। बहुत लोग तो कमेंट करते हैं, सर मैं आपके लिए जान दे दूंगा, सर मैं आपके लिए कर दूंगा, वो कर दूंगा। अरे भैया जान नहीं देना है, हमको हिंसा नहीं करना है। आंदोलन ऐसी होनी चाहिए जिसमें जीत होनी चाहिए। जान देने से क्या होगा? किसी को मारना काटना नहीं है। अहिंसा, अहिंसा से नहीं काम होता है, प्रेम से काम नहीं होता है। हैं? गलत को बोलेंगे गलत तो क्या वो नहीं मानेगा? हाँ? तो इस तरह से आप लोग आंदोलन में भाग लें, एकजुट हो, और एकजुट होकर के जब करेंगे तभी सफलता मिल पाएगी। ये एक बहुत गंभीर समस्या है, इसको समझने की जरूरत है। कुछ लोग ये मानते हैं कि नियम कानून से ही रिजल्ट दिया है, जो रेलवे का नियम है उसी से दिया है। मैंने शुरू में ही बोला था हाई कट ऑफ का मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, और ये गड़बड़ी कानून में ही है। कानून को सुधरिए ना। अरे कानून क्या है, हम लोग देश के हित में कानून है, वो कानून से अगर लोगों की परेशानी हो रहा है तो कानून को बदलिए ना। आप नहीं बदल सकते कानून तो वेटिंग क्वालिफाई कर दीजिए। हम लोग को पीटी में बुलाए हैं भैया, पीटी आप वेटिंग कर दीजिए, डेढ़ गुना डीवी में बुला लीजिए, डेढ़ गुना डीवी में बुला लीजिए, सॉल्यूशन हो जाएगा। वेटिंग या कर दीजिए, नहीं होता तो इस सीट सीट दे दीजिए, हम लोग को आंदोलन नहीं करेंगे, शांत हो जाएंगे। अगला बार से फिर नियम बदल दीजिएगा, अगला जो वैकेंसी लाइएगा उसमें वेटिंग हटा दीजिएगा, हटाने का मन होगा तो रोका है कौन आपको, हटाना लगाना तो आपको लगा हुआ है। वो भी जानता है कि ऐसा नियम से लोग विरोध करेंगे और विरोध करने के लिए वो पहले ही तैयार है, वैसा नियम बना रखा है। बच्चे विरोध करेंगे उसके लिए वो जान रखा है, इसलिए तो उन्होंने फिर वो विरोध ना हो इसलिए तो उन्होंने किया था, कैटेगरी वाइज रिजल्ट नहीं दिया था। अब जो भी हो यार, बात तो यही हम लोग समझेंगे ना, कैटेगरी वाइज रिजल्ट आपने नहीं दिया। और जब बात ओपन हुई, जब ये खुलासा हुआ, लोगों ने जाना, तो आंदोलन थोड़ा तेज हुआ। वो अलग बात है कि बहुत लोग में एकजुटता नहीं है। आज हम लोग बहुत सारे बच्चे गए थे मिलने के लिए कि कहीं से कोई रास्ता निकल पाए, लेकिन देखिए आगे क्या होता है। आप लोग भी अपना दिमाग लगाइए, बहुत ज़्यादा आप लोग पढ़े लिखे हैं, शिक्षित हैं। बाकी हम आप लोगों की अपनी बातें आज बताएं, जो आज हम लोगों ने जो किया, कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए हम लोग एक अच्छे व्यक्ति का चुनाव करना जीवन में भी ज़रूरी है, अच्छे दोस्त बनाना भी ज़रूरी है, ताकि आपको साथ मिल पाए, है ना। और हमारे लिए तो गुरु भगवान होते हैं। हम शिक्षक से भी अनुरोध करेंगे कि इस बड़े-बड़े शिक्षक से भी कि इस आंदोलन में आप साथ दें, बच्चों के साथ न्याय दें, बच्चों की जो समस्याएं हैं O B C S C S T के साथ, उसके साथ आप न्याय दें। और मैं वीडियो में ज़्यादा बकवास करने वाला नहीं हूँ, जो हकीकत मैंने किया मैं आप लोगों को बस बता दिया। आगे आपकी राय, करना क्या है, एकजुट बनो और आपके साथ जो अन्याय हो रहा है उसको मत सहो। ठोकरें तो आ रही है, ठोकरे को पार करना सीखो। हम लोग सब धर्म में, जाति समुदाय में बटे हुए हैं, आरक्षण ये जो है इसमें बटे हुए हैं, और ये आरक्षण का समस्या बहुत बड़ा समस्या है। इसको बीस परसेंट दे दिए हैं, इधर से भी दे रहे हैं, तो सब बटे रहिए भाई, सबको जीने दीजिए। जियो और जीने दो का नारा, ऐसा करो कि सब लोग खुश रहें। जनरल का कम बढ़ रहा है, ओबीसी का ज़्यादा बढ़ रहा है, एसटी का ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ईडब्ल्यूएस का ज़्यादा बढ़ रहा है, तो आप सीसीए के साथ उसको नहीं नौकरी पे ले रहे हैं, दो नंबर तीन नंबर पे ला रहे हैं। कुछ तो ऐसा करिए ना जो सब खुश रहे। इतनी बड़ी लोग आंदोलन में ना कूदें, लोग परेशान ना हो। तो इस पर विचार करने की ज़रूरत है। और जैसा कि हम जाने हैं कि जो ट्वीट हम लोग किए तो उसके बाद उन्होंने सारा कुछ पेश कर दिया है कि मैंने अपने नियम के अनुसार ही सारा रिजल्ट दिया है। लेकिन आप देख रहे हैं क्या हकीकत है, क्या बच्चों के साथ गलत हो रहा है O B C S C S T के साथ, कि ज़्यादा कट ऑफ बढ़ जा रहे हैं जिसके कारण उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। दौड़ पास कर चुके हैं, परीक्षा पास कर चुके हैं, बस एक महीना में उनके नौकरी होने वाली थी, उनका सीट ज़्यादा से ज़्यादा सीसीए को दिया गया है। और आने वाला समय में लोग सीसीए करेंगे तो उनको खूब कहा गया है सीसीए को भरपाई करने के लिए हम सीट देंगे। अभी पचास परसेंट ओबीसी का लिया गया है, आने वाला में सत्तर परसेंट लिया जाएगा, मतलब कि सब के सब सीट अब दे दीजिए सीसीए को, ओपन कैटेगरी में नहीं बचेगा और आप आराम से ऐश कीजिएगा। ठीक है, इस चीज़ को आप समझते रहिएगा, कहिएगा सब कुछ कानून है, नियम कानून से रिजल्ट दिया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। भुगतना भाई हम लोग को करना पड़ता है, जब भुगतिएगा तो पता चलेगा हकीकत क्या होता है। जब थोड़ा सा से कोई छटता है दौड़ में, अगर एक दो सेकंड से सोचता है कि शायद मैं दौड़ पास कर जाता, दौड़ पास करने के लिए कितने लोग मेहनत करते हैं, और जब दौड़ पास कर गया तो इतने बड़े धांधली, इतने बड़े नियम कानून दिखा करके हम लोगों को बस दिखा दिया जाता है कि बस हम तो सही कर रहे हैं। तो चलिए आज इतना ही, बाकी आप लगे रहिए, आंदोलन करते रहिए और हारना नहीं है, बस एकजुट बनिए, आगे बढ़ते रहिए, मंजिल जरूर मिलेंगे।